डियर स्टुडेंट्स लोग प्रसाशन की कक्षा में आपका स्वागत है हम लोग आज कार्मिक लोग शिकायत वैपैंशन मंत्राले के बारे में पढ़ते हैं यह आपके क्या है पेपर सेकेंड के अंतरगत आता है चैप्टर इसे पूर्व हम लोगों ने वित मंत्राले के बा बिद्या पते क्या है to आज हम कार्मिक लोग सेंड आता प्रस ला आतीफासित ब्रस्ट वूमे और क्या है इसके बारे में और केंद्रिय सेवाएं दो प्रकार की सेवाएं हैं अखील भारतिय सेवाएं भारत में तीन प्रकार की हैं एक भारतिय प्रसासनिक सेवा दूसरी भारतिय प्रसासनिक बारतिय पुलिस सेवा और तीसरी है भारतिय वन सेवा इनको शॉट में हम IAS यानि भारतिय प्रसासनिक स सेवा IPS यानि भारतिय पुलिस सेवा और IFS यानि भारतिय वन सेवा अर्थात इंडियन फॉरेस्ट सर्विस ये तीन प्रकार की अखिल भारतिय सेवाई हैं इसके अलावा केंदर सरकार के जो भी विभाग है जो विभाग या मंत्राले केंदर सरकार के दीन है तो उनके जो कार्मिक हैं वो क्या है केंदरिये सेवाओं के कार्मिक होते हैं तो उसमें क्या है जो उच्छ लेवल के बद हैं वो क्या है केंदरिये सेवाओं के होते हैं तो अकिल भारतिये सेवाएं और केंद्रीये सेवाएं जो हैं उनके कार्मिकों के जो प्रकरन हैं और उनको काडिनेट यानि समन्वीत करने के लिए केंद्र सरकार के कारेलय और उनके विरुद जो भी जन्ता की सिखाईतें हैं उनका निवारण करने के लिए तता केंद्र सरकार से सेवा निवरत होने वाले कार्मिकों के पैंशन मामलों में कारवाई के लिए क्या है ये मंत्राले बनाया गया है जिसका नाम है कार्मिक लोग सिकायत एवं पैंशन मंत्राले यह जो मन्तराले है इसकी स्थापना राजीव गंदी सरकार के समय सन उननिस्सों पिच्छियासी में की उनेनटीन अीटिफाइव में इस मन्तराले की स्थापना हुई थी एक मन्तराले के रूप में लेकिन ऐसा नहीं है कि उससे पहले कि जो केंद्रिय सेवाओं के और अखिल भारतिय सेवाओं के जो कार्मिक थे या जो रिटाइड करमचरी थे उनके पैंशन के मामलों का नेपटारा नहीं होता था उससे पहले कुछ अन्य संक्टन काम करते थे तो उसके बारे में हो तोड़ा देखते हैं यानि कहने का भाव यह है कि इस से पहले इस मंत्राले से संबंदिते जो कारे थे वो क्या है कभी तो क्या है मंत्री मंडल सचेवाले कभी ग्रै मंत्राले कभी वित्य मंत्राले यह क्या है संभालता था या करता था प्रशासनिक सुधार आयोग प्रथम जो है उसने क्या है रिपोर्ट दी थी भारत सरकार की मशीनरी और उसकी कारेप्रणाली तो इस रिपोर्ट में क्या है उन्होंने ये अनसंसा की थी 1st ARC ने इंडिन रिफॉर्म कमिशन जो है उसने ये कहा था कि कैबिनेट सचीव के अधिन क्या है एक कार्मिक विभाग बनाया जाना चाहिए था जो क्या करे अखिल भारतिय सेवाओं केंद्रिय सेवाओं तथा जो अन्या कार्मचारी है या कार्मिक है उनके विकास प्रसिक्षन भरती उनकी सेवासरते अनुसासन और अनुसंधान इससे संबंदित क्या है वो करे इंटिक्रेटिड रूप से क्या है करे एकिकरत रूप और सन 1970 में मंत्रि मंडल सची वाले के अधीन क्या है एक कार्मिक विभाग बना दिया इससे पहले पॉल एच एपलभी के अनुसंसाइं आई थी रिपोर्ट जो थी उसमें भी क्या है सन 1954 में उस रिपोर्ट के अधार पर पॉल एच एपलभी जो है इन्होंने नुसंसा की थी और उनके नुसंसाइं पर क्या है 1954 में क्या है O&M यानि Organization and Method जिसको कहते हैं संग्ठन वपदती ये एक संभाग बनाया गया था उसको क्या है सन 1964 में प्रसासनिक सुधार विभाग जो ग्रेव मंत्राले के अधीन था उसमें क्या है उसको मिला दिया था तो फिर उसके बाद में क्या हुआ उनिसो तेहत्तर में मंत्री मंडल सची वाले में कार्मिक तथा प्रसासनिक विभाग नामक जो एक रचना है उसका क्या गटन हुआ यानि 1970 में तो बना कार्मिक विभाग और 1973 में क्या हो गया प्रसासनिक विभाग यह प्रसासनिक विभाग जो शुदार विभाग जो था वो पहले कहां था ग्रे मंत्राले के दिन था तो ग्रे मंत्राले वाला जिसमें O&M काम करता था प्रसासनिक शुदार विभाग और क्या दोनों को केमिनेट सचिवाल Choi से अटा दिया और उसको फिर क्या कर दिया ग्रह मंत्राल्यके अधीन कर दिया उसके बाद में शन उनीसो पिच्च्यसी में केंद्रियर सचिवालयके मंत्रालियों में कुनर गठन करते वे कार्मिक लोग सिकायत एवं पैंशन नामक एक स्वतंत्र मंत्राले की स्थापना करती गए तो इस प्रकार से क्या है ये कार्मिक लोग सिकायत एवं पैंशन मंत्राले है अस्तितों में आया अब इसके बाद हम क्या है इसके संग्ठन के बारे में देखते हैं तो आपके लिए यहाँ एक फ्लो चार्ट है यह इसमें क्या है हम थोड़ा संग्ठन के बारे में देखते हैं कार्मिक लोग सिकाई तथा पैंसन मंत्राले का अलग से कोई क्याबिनेट मंत्री नहीं होता ये क्या है प्रधार मंत्री के प्रतिक्ष मंत्रिन में कारे करता है जिसकी साहिता के लिए यानि प्रधार मंत्री के साहिता के लिए एक या दो राज्य मंत्री क्या है निवक्त कर यानि यह राज्य मंत्री के एंडर में काम करता है प्रसासनिक तरफ पर इस मंत्राले का सिर्ष अधिकारी जो है वो सच्छिव कार्मिक कहलाता है यह लिखावा यहां पर देखो सच्चिव कार्मिक यह क्या है इसका प्रसासनिक लेवल पर क्या है सर्वोच अधिकारी यह राजनातिक लेवल पर क्या है प्राइम मिनिस्टर है और यह जो सच्चिव है कार्मिक यह क्या है भारतिय प्रसासनिक सेवा के अर्थात IAS जिसको ब में मुख्य जो हैं वह सची उकार्मिक होते हैं इस मंत्रा लेके शभी नियो जन्संग्ठम निरदेशन बजट पर्तिवेदन नियंत्रण यह सारे जो कारें हैं यह क्या है जो सचीव कार्मिक हैं उसके अंडर में होते हैं सचिव कार्मिक के अधीन दो अत्रिक्त सचिव भी होते हैं यह भी आईये सदिखारी होते हैं एक तो होता है अत्रिक्त सचिव कार्मिक एवन प्रशिक्ष्ण भी भाग और एक अत्रिक्त सचिव होता है संस्तापन अर्थात एस्टेबिलिश्मेंट और ये जो अत्रिक्त सचीव हैं इनके अधीन भी क्या है सचीव होते हैं और इसके अलावा एक जो ये सचीव प्रसासनिक सुधार है उनके अधीन क्या है एक अत्रिक्त सचीव प्रसासनिक सुधार वर लोक सिकायत है एक निदेशक होते हैं इनके पैंशन वा कल्यान और एक ह यहां होती है इसी प्रकार यह जो अत्रिक्त सची हैं प्रस्यासनिक सुधार वे लोग सिकायत इनके दिन जाइंट सेक्रेटरी अर्था सची वर निदेशक होते हैं जानी इसके अलावा अब इसको मौटे तोरफ देखें तो यह मंत्राले हैं इसको क्या है तीन वागों में बंटा गया है एक तो है कार्मिक और प्रस्यासनिक सुधार वाग कथि याध कि और एक फैंसय है उकल्यान से दोkenntितेया विज़ा हो dispos床 कि अब मुंद्रर है उसको अठ संभागों में बांटा गया है जैसे श्मकान संभाग साथ इसकायत संभाग इसके अलावा इसके कुछ संबंध साहिक अभी करना जैसे संघ वायोग है उनको यह प्रशाषनी साहिता देता है रंचारी चैन आयोग है लोगो पुरम चेन मंडल है बारती लोग प्रसासन संस्थान जो है आई आई पी एजिसको बोलते हैं सचेवाले प्रशक्षिक्षन वह प्रबंद संस्थान है लाल बादूर सास्तरी राष्टी प्रसासन अगादमी जहां आई इसकी आई पीएस की जो केंद्री से वाएं सद्र यह कि अंदर में है तो इनकी डिटेल मेंहम नहीं जाएंगे फिर अपने ज्यादा अविश्तरत हो जाएगा यह तो यह इस परकार से क्या है हमारे संझ्ठन था इसका और इसकी प्रश्ट भंमी के बारे में हम लोने पढ़ा इसके पत साथ हम है आगे के जो क्लास है उसमें हम इसके कारियों के बारे में पड़ेंगे